hi everyone, स्वागत है हमारे YouTube channel the musical house पे। दोस्तों आज का टॉपिक हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है कि म्यूजिक में सेंस कैसे बढ़ाएं, म्यूजिक को समझ के गाना कैसे गाएं, गाने को समझदारी और अपना बना के फीलिंग के साथ कैसे गाएं। तो दोस्तों टोटल आज हम लोग इसी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। आप भी सिंगर हैं, आपको भी गाना पसंद है, गाना गाना पसंद है, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के लास्ट तक। मैं आपको बताऊंगा कि आप गाने को कैसे समझ सकते हैं और अच्छे से कैसे गा सकते हैं और अपना बना के कैसे गा सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है मोनू, मैं ऐसे ही म्यूजिक से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियाँ लेके आता रहता हूँ। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और लाइक कर दीजिएगा वीडियो। आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि समझदारी या समझने, गाना समझने का क्या मतलब है। कि जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे एक बता दूं कि आप जो भी भाषा बोलते हैं, हिंदी, भोजपुरी, इंग्लिश, जो भी बोलते हो, क्या आपने कहीं वो सीखा है? कहीं बोलने के लिए सीखा कि हिंदी ऐसे बोलते हैं, भोजपुरी ऐसे बोलते हैं? नहीं ना। वैसे गाना है, जितना आप सुनेंगे उतना गाएंगे और जैसा गाना सुनेंगे वैसे ही गाएंगे। तो दोस्तों इसका कहीं ना कहीं कनेक्शन ज़रूर है। आपका ईयर ट्रेनिंग, कान की ट्रेनिंग ज़रूर कहीं ना कहीं होती है। अगर आप गाना सुनने की आदत आपको पड़ गई, आप गाना सुनते हैं वो भी अच्छे गाना जैसा आप गाना चाहते हैं, तो दोस्तों आप विश्वास करिए वो कहीं ना कहीं आपके माइंड में सेट हो जाएगा और जब भी आप गाएंगे तो अपना इफेक्ट ज़रूर दिखाएगा। तो दोस्तों पहला ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप म्यूजिक में सेंस बढ़ाना चाहते हैं, गाना को अच्छे से गाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको गाना सुनने की आदत डालनी ही पड़ेगी। गाना सुनने की आदत डालिए, ये आपका बहुत ही हेल्प करेगा। और दूसरा चीज़, गाने को समझने का, गाने का सेंस बढ़ाने के लिए, म्यूजिक में सेंस बढ़ाने के लिए तरीका है कि आपको सीखना पड़ेगा। दोस्तों देखिए, सीखना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपका म्यूज़िक में करियर रहे, आप गाने से ही अपना आपका नाम हो, आप अच्छा से अच्छा गा सकें, तो दोस्तों मैं मानता हूं कि आप सुन के आपका समझ इतना है कि आप गाते होंगे, अच्छा गाते होंगे, बिना सीखे भी अच्छा गा रहे होंगे। लेकिन दोस्तों आप बहुत एडवांस प्रो लेवल का नहीं गा पाएंगे, उसके लिए आपको सीखना ही पड़ेगा। अगर आप गाना सीख रहे हैं तो उससे आपका सेंस और डेवलप होगा और अच्छे से गा पाएंगे। हम मानते हैं कि बहुत से लाखों करोड़ों में से एक दो सिंगर ऐसे होते हैं जो बिना सीखे बहुत ही अच्छा गा लेते हैं, प्रोफेशनल की तरह गाते हैं। लेकिन दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि आप भी बिना सीखे बहुत अच्छा गा लें। आप अगर सीख के अच्छा गा रहे हैं प्लस गाना सुनने की आपकी हैबिट है, तो दोस्तों आप विश्वास करिए आपका धीरे धीरे कुछ समय बाद आपकी गायकी बहुत ही अच्छी हो जाएगी और बहुत अच्छा आप गा सकेंगे। और दोस्तों सीखने के साथ साथ आपको रियाज पैटर्न को भी कायम रखना। दोस्तों आपको रियाज भी करना है, रियाज बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप मॉर्निंग में केवल सा का या हमिंग का रियाज ही कर रहे हैं तो भी आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव होगा। आप रियाज पैटर्न यूट्यूब पे देख सकते हैं कि कैसे करते हैं। दोस्तों बहुत से ट्यूटोरियल पड़े हैं देखने के लिए, आप देखिए और रियाज करिए प्लस सीखिए और गाना सुनने की हैबिट डालिए। ये सब आपके गाने को समझने का क्षमता बढ़ा देगी और आप गाने को अच्छे से निभा पाएंगे। और दोस्तों अगला टॉपिक हमारा इसमें है कि फीलिंग्स का ध्यान कैसे रखें।
दोस्तों जैसे देखिए कि फीलिंग्स क्या है, फील में कैसे गाएं, सुर तो सही है आप अच्छे से लगा रहे हैं और गा रहे हैं, तो दोस्तों फीलिंग्स का ध्यान कैसे रखें। दोस्तों फीलिंग भी आपका आएगा पिच करेक्शन से। दोस्तों अगर आपका पिच करेक्ट है, पिच करेक्ट का मतलब है जहाँ जहाँ गाने का नोटेशन जा रहा है, जैसे जैसे गाने का मान लीजिए एक लाइन का गाना सीधा सीधा चला, फिर अगला लाइन थोड़ा सा ऊपर नोट पे है, तो दोस्तों यहाँ की और वहाँ की दूरी अगर आप करेक्ट तरीके से लगा ले रहे हैं, पिच आपका करेक्ट है, तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपका फील का भी काम करेगा और सुर का भी अच्छा काम करेगा और आप अच्छे से उसको निभा के अपना बना के गा भी सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये चीज़ हैबिट बनाना है और आपको समझदारी इसे ही बढ़ेगी धीरे धीरे। कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि आपको तुरंत दे दे और आपको समझ में आ जाए, या कोई चैप्टर है आपको पढ़ा दिया जाए आपको आ जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी गायकी धीरे धीरे सुधर जाए, आप अच्छा गा लें, तो ये टॉपिक आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप करेंगे तो बहुत ही जल्द और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलने लगेगा। सबसे पहला टॉपिक यही था कि गाना सुनने वाला, दूसरा है कि सीखने वाला, तीसरा रियाज, चौथा है पिच करेक्शन कि नोट कैसे लगाएं, सुर कैसे लगा के गाते हैं, और फीलिंग्स का आप ध्यान शब्दों के अनुसार भी रख सकते हैं कि शब्द गाने की लाइन क्या कहना चाह रहा है और क्या आपसे कहलवाना चाह रहा है गाना, तो शब्दों का भी ध्यान रख के आप फीलिंग्स का ध्यान रख सकते हैं, या आपका खुद का इमोशंस होगा उसका ध्यान रख के गा सकते हैं, और अपना फीलिंग्स भी जो आपके अंदर नेचुरल तरीके से है उसको भी ऐड करिए, उसमें उसमें डूब के या अच्छे से उसको फील महसूस करके गाने की कोशिश करिए। वो सब कहीं ना कहीं गाने में इफेक्ट लाता है और गाने को अच्छा बनाता है, अच्छे लेवल पे ले जाता है। दोस्तों देखिए, अच्छे लेवल में और बुरे लेवल में बहुत से लोग समझ नहीं पाते हैं कि क्या अच्छा गाना और क्या बुरा गाना है। बहुत से गाने ऐसे भी होते हैं जो सालों साल अमर हो जाते हैं कि अच्छा लगते हैं, हमेशा अच्छे लगते हैं। क्यों अच्छे लगते हैं उसके पीछे रीज़न यही है कि उनके सुर, पिच, ट्यूनिंग उनका बहुत अच्छे तरीके से, रिदमिक उनका बहुत अच्छे तरीके से है। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं आपको सुन के, समझ के, सीख के, कहीं से जान के ऐसे ही आएगा और ऐसे ही सेंस बढ़ेगी। ऐसा नहीं है कि आपको एक दो दिन में आ जाएगा, नहीं, आपको धीरे धीरे गाना सुनने, हर तरह के गाने सुनिए, गाने को समझने की कोशिश करिए, गाने का इंट्रो क्या है, फिर वर्स क्या है, प्री कोरस क्या है, कोरस क्या है, इंटरलूड क्या है, फिर नेक्स्ट कोरस क्या है, नेक्स्ट वर्स क्या है। दोस्तों ये सब कहीं ना कहीं बहुत काम करता है। आप इस सबको सीखेंगे और समझेंगे तो बहुत ही जल्दी आपका गाना गाने का क्षमता बढ़ जाएगा और आप बहुत अच्छे से गाने लगेंगे और उसको गाने को निभा भी पाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आ रहा तो आप वीडियो एक बार फिर से देख लीजिए। और दोस्तों अगर आपके भी मन में कोई सुझाव हो, आप कुछ और बताना चाहते हो म्यूजिक सेंस के बारे में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत खुशी होगी पढ़ के। और दोस्तों अगर आपके मन में और कोई बात हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछना ना भूलिएगा। और अगर आप पर्सनली मुझसे व्हाट्सएप पे पूछना चाह रहे हैं तो नंबर डिस्प्ले पे आ रहा होगा, आप देख के उस पर व्हाट्सएप के द्वारा हमसे पूछ सकते हैं, जो भी चाहें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में।